क्या हम पहले से शुरू कर सकते हैं? ये न्यूज आर नहीं है, जब मैं आपको कोई जवाब दे रहा हूँ तो आप मुझसे दूसरा सवाल नहीं पूछ सकते हैं आप बड़ी गलती कर रहे हैं सद्गुरू ये मामला दूसरा है तो क्या डर होना ठीक है? क्या असुरक्षित होना ठीक है? ये चार चीजें हैं सद्गुरू जिन से छुटकारा पाने के लिए हमें कहा गया है आपके गुरू कौन है? मैं क्यों बताऊं? अगर मैं आपको रूपांतरण के साधन देता हूँ आपको सिर्फ साधनों का इस्तमाल करना सीखना है बस इतना ही जब मेरी बेटी बस साड़े तीन महीने की थी वो मेरे साथ सफर करती थी मेरा एक हाथ उसे संभालता था और मेरा दाया पैर हमेशा पूरा नीचे होता था और मैं देश भर में कार से गूमता था और वो इसी तरह बड़ी हुई पांच साल की होने तक जब तक वो स्कूल नहीं गई हर रोज हमें एक अलग घर में होते थे हरत रह के लोगों के साथ रहना सभी उसे कुछ न कुछ सिखाना चाहते थे मैंने कहा एक नियम है कि कोई भी उसे कुछ नहीं सिखाएगा कोई ABC नहीं, कोई 123 नहीं कोई कविता नहीं क्योंकि मुझे कोई परवा नहीं कि उनमें क्या है किसी ने उसे कुछ नहीं सिखाया जब तक वो 18 महीने की हुई वो बे धड़क तीन भाशाएं बोलने लगी क्योंकि उसने सब कुछ सुना क्योंकि उससे कोई बात नहीं करता था उसने आसपास की हर चीज को समझ लिया क्योंकि कोई उसे कुछ नहीं सिखा रहा था और वो इसी तरह बड़ी हुई और जब वो 12-13 साल की थी तो एक दिन वो मेरे पास आई और वो बस स्कूल से वापस ही आई थी वहाँ किसी चीज को लेकर परिशान थी और वो कहती है आप सभी को इतनी सारी चीजें सिखा रहे हैं पर आप मुझे कुछ नहीं सिखा रहे मैंने कहा मैं बिना कहे कुछ नहीं करता तुम आप मेरे पास आई हो तो चलो देखते हैं तुम्हें बस यही जानने की जरूरत है तो मैं यह जाना चाहता हूँ कि आप कितने इंसान हैं आईए मैं आपको बताता हूँ कि मैं कितना इंसान हूँ मैं जानना चाहता हूँ कि आप कितने इंसान हैं सद्गुरू मैं यह आप से इस बज़े से पूछ रहा हूँ क्योंकि अक्सरम ऐसे लोगों से मार्ग दर्शन चाहते हैं जिनके लिए हमें लगता है कि वे मानवता की असुरुक्षाओं से परे चले गए हैं मैं जानना चाहता हूँ कि क्या आपको किसी चीज से डर लगता है मैं जानना चाहता हूँ कि क्या आपको डर महसूस होता है और मैं ये भी जानना चाहूँगा कि क्या आपको किसी चीज का मोह है क्या हम पहले से शुरू करें मुझे खत्म करने दीजिया इन्यूज आर नहीं है ठीक है जब मैं आपको एक जवाब दे रहा हूँ तब आप मुझसे दूसरा सवाल नहीं पूछ सकते मैं वापस आउंगा मैं वापस आउंगा मैं हम अभी रिपब्लिक में भी नहीं है आप एक बड़ी गलती कर रहे हैं सद्गुरू 2014 में मैं राहूल गांधी नाम के एक युवा आदमी से मिला था मुझे नहीं पता लोग फिर से क्यों हस रहे हैं उन्होंने भी आप की तरह मुझे टोका था मैं बाद में वापस आया रुपिया जारी रखी लेकिन बाद में आपको मेरे सवाल का जवाब देना होगा यहां मामला दूसरा है तो मैं उस पर आऊंगा मैं उसी और बढ़ रहा हूँ तो यह लड़की मेरे पास आती है और ऐसा कहती है तब मैं कहता हूँ देखो तुम्हें बस यही जानने की ज़रूरत है कभी किसी को उचा मत देखना वो मेरी और देखती है आपके बारे में क्या? मैंने कहा मैं भी नहीं कभी किसी को उचा मत देखना अगर आप किसी को उचा नहीं देखते तो आप हर चीज़ को वैसे ही देखेंगे जैसी वो है अगर आप हर चीज़ को उसके स्वाभाविक रूप में देखेंगे तो आप अपने जीवन से सहजता से गुजर पाएंगे इसमें बस इतना ही लगता है अब मैं कितना इनसान हूँ आपने अभी इनसान कहा और लगभग हर कोई हर जगा जहां भी जाता हूँ मैं लोग इनसान शब्द से हमेशा मानव होने की सीमाओं के बारे में कहते हैं पर कभी मानव होने की विशालता के बारे में बात नहीं करते अरे मैं तो बस एक इंसान हूँ, पर आप ये क्यों नहीं कहतें, मैं इंसान हूँ आप सबसे उपर हैं, आप धर्ती पर सबसे उची प्रजाती हैं आपको सभी प्राणियों में सबसे उपर होना चाहिए मैं तो बस एक इंसान हूँ लोग ऐसा इसी लिए कह रहे हैं, क्योंकि जितना दुख वे अपने आपको दे रहे हैं, उतना कोई दूसरा प्राणी खुद को नहीं दे रहा, कोई चीटी या हाथी खुद को इनसान जितना कश्ट नहीं देता, उनका पेट भरा हो तो वे ठीक रहते हैं। इनसानों के लिए खाली पेट सिर्फ एक समस्या, भरा पेट एक सौ समस्या हैं। इसकी वज़ा ये है कि ये विकास से जुड़ी चीज है। ये एक विकास से जुड़ी चीज है कि आप जिसे सरिब्रल फ्लावर कहते हैं, ये दिमाग आपके लिए नया है। विकासवादी प ज्यादा तर समय वे अपने ही विचारों और भावनाओं से दुखी हैं। ऐसा क्यूं है कि आपकी शिक्षा प्रणालियों ने आपको ये नहीं सिखाया कि अपने विचारों को अपनी भावनाओं को कैसे संभालें। अब जिस पल आप कहते हैं आप मानवी हैं या नहीं, पहली बात, अगला सवाल कोई पूछेगा, क्या मैं हवा से सोने की चेन निकाल सकता हूँ, क्या मैं कुछ और कर सकता हूँ, या क्या मैं बाल्टी में से एक खरगोश निकाल सकता हूँ, या क्या मैं अपनी जेब से एक कबूतर निकालता हूँ, तो आपके पास क्या होगा आपके पास एक पक्षी होगा और मेरी जेब में सिर्फ शिट होगी इस से किसी का भी जीवन नहीं बदलने वाला मैं आपको एक चमतकार दिखाऊंगा मैं आपको ऐसे लोग दिखाऊंगा जो पूरी तरह सक्री है ऐसे लोग नहीं जो किसी गुफा में बैठे हूँ, पूरी तरह काम में लगे हुए, ठीक है, दिन के 24 घंटे, हफ़ते के 7 दिन हम सभी लगे रहते हैं, मैं आपको ऐसे लोग दिखाऊंगा, जिन्हें 5, 10, 15 सालों से एक पल के लिए भी गुस्सा, बेचैनी, चड़चड़ा कुछ नहीं हुआ, वे खुशी से आनंद से रहते हैं, दुनिया को इसी चमतकार की जरूरत है, मानफता को इसी चमतकार की जरूरत है, अगर आपके साथ यह होता है, तो आप इंसान को एक सीमा के रूप में नहीं कहेंगे, आप मानफता को एक बहुत-बड़ी संभावना बताएंगे आपने मुझे मेरा सवाल बुला दिया मेरा सवाल ये था कि हमें लगातार हमारी असुरक्षाओं को लेकर शर्मिंदा होना सिखाये जाता है हमें सिखाये जाता है कि मोह में न पढ़े हमारे जीवन में और हमारी हिंदू फिलोसफी में और दूसरी फिलोसफी में हमें लगातार मोह छोड़ने के लिए कहा जाता है मैं जाना चाहता हूँ कि ये जरूरी क्यूं है इसलिए मैंने आप से पूछा क्यूंकि आपको आत्मग्यानी बताया जाता है जो कि मैं जानता हूँ आप हैं, मैंने आप से पूछा था कि क्या आप आत्मग्यानी हैं, क्या आप जैसा आत्मग्यानी असुरक्षा, मोह बंधन महसूस करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आप किसी चीज को उचा देखेंगे, तो आप बढ़ाय चड़ाएंगे। अगर आप किसी चीज को नीचा देखेंगे, तो आप नकारात्मक को बढ़ा चड़ा कर देखेंगे। जैसे ही आप किसी चीज को सम्मान के साथ देखते हैं, उससे आपक किसी ना किसी तरह घ्रिना आ जाएगी। तो ये डर, असुरक्षा, लगाव, वैराग्य की भावनाएं सबकुछ एक परिणाम है। हम स्रोत को संभालें या परिणाम को संभालें। लोग हमेशा नतीजे को संभालने में व्यस्त रहते हैं। लोग आपसे ये कह रहे हैं, अपने डर को कम करो, क्या आप इसे कम कर सकते हैं। ये किसी भी तरह काम नहीं करने वाला। अब आप दूसरे पहलू पर जा रहे हैं और कह रहे हैं, हमें इससे शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं हैं, डर होने दो, क्या ये सुखा दनुभव हैं। मैं आपसे बस इतना पूछ रहा हूं, हमारी आसपास की दुनिया में जो होता है, वो एक अलग बात है। दुनिया कभी भी सौ प्रतिशत वैसी नहीं होगी जैसे आप उसे चाहते हैं। अगर आप घर में दो लोग भी हैं, फिर भी ये सौ प्रतिशत वैसी नहीं होगी जैसा आप चाहते हैं। अगर ये 51 प्रतिशत भी आपके तरीके से होता है तो आप ही बॉस हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन आपके भीतर जो होता है वो आपके ही तरीके से होना चाहिए है ना, अगर आपके भीतर आपके तरीके से होता तो आप इसे आनंद में रखते या डर में या दुखी वगरा आप खुद के साथ ऐसा नहीं करते हैं ना कम से कम अपने आप के लिए तो आप सबसे उंचे स्थर की सुखत्ता चाहते हाला कि आप जो अपने पडोसी के लिए चाहते हैं वो बहस के लाइक हो सकता है पर आप जो खुद के लिए चाहते हैं वो बहुत साफ है है ना तो डर होना ठीक है असुरक्षित होना ठीक है नहीं मैंने ऐसा नहीं का क्या लगाव होना ठीक है और मैं पूछता हूँ अगर आपके पास चॉइस होती है और एहंकार के बारे में क्या सद्गुरू डर्स, असुरक्षा, लगाव और एहंकार ये चार चीजे हैं सद्गुरू समय के साथ हमें बताया जाता है कि जैसे जैसे आप बड़े होते हैं और जीवन में जादा सीखते हैं आपको इन सभी चारों को छोड़ देना आपके गुरू कौन है? माफ किजिए आपके गुरू कौन है? मैं क्यों बताऊं? नहीं पर ये एक तथ्य है हमें यही बताया जाता है क्या ये ज़रूरी तोर पर सच है? एक बार में एक बात करते हैं इगो यानि एहंकार सभी इसके बारे में बात करते हैं अभी कोई भी इनसान के बात करें अगर वो कुछ शांदार करते हैं तो वो कहेंगे यह मैंने किया अगर वो कुछ बुरा करते हैं, ये मेरा इगो या एंकार था तो मिस्टर इगो एक बली का बकरा है जब भी आप बुरे होते हैं, वो हमेशा मौजूद रहते हैं पर जब आप कोई अच्छा काम करते हैं, तो बेशक वो आप होते हैं, है न मैं कह रहा हूँ, आइए जीवन को सीधी नजर से देखें, कि कभी आप शांदार होते हैं, कभी आप बुरे होते हैं, कभी आप खुश होते हैं, कभी आप दुखी होते हैं, अभी आपकी यही हकीकत है आपको एक बली के बकरे की ज़रूरत नहीं है हमें अपने जीवन में इतनी इमादारी तो लानी ही चाहिए कि मेरे भीतर जो कुछ भी होता है वो मैं हूँ और कोई नहीं बलकि मैं अगर आप इतनी बात समझते हैं तो अभी अगर आप देखें आप डर में हो या दुखी हो या परेशान हो या निराश हो अगर आप देखें कि ये सब मेरी वज़ा से है तो क्या आप इसे बदलना नहीं चाहेंगे? क्या आप इसे बदलना नहीं चाहेंगे? सौ प्रतिशत अब अगर मैं इसे बदलना चाहता हूँ पर कैसे? अब आप साधनों के लिए पूछ रहे हैं इसलिए मैं यहां हूँ, आपको रूपांतरण के साधन देता हुआ, क्योंकि मानव जीवन में साधन महत्वपूर्ण है इंसानों के तौर पर हम इस धर्ती पर हमारी साधनों का उप्योग करने की वज़ा से ही हावी है नहीं तो शायद चीटियों या कुत्तों के जुंड मानव जाती पर हावी हो सकते थे, पर हम उपकरनों का इस्तमाल कर सकते हैं साधनों की शक्ती ऐसी है, अभी अगर मैं आपसे इस फरनिचर में से एक छोटा सा पेच निकालने को कहूँ तो आप अपने सभी नाखुन खोज सकते हैं ये बाहर नहीं आएगा अगर मैं आपको एक छोटा सा पेच कस दूँ तो ये बाहर आ जाएगा तो इसी तरह भीतरी आयामों को संभालने के लिए साधन मौजूद है ये साधन ये इस देश के USP हैं जो अब पूरी तरह बिगड़ चुका है लोगों ने इसे ठीक तरीके से पेश नहीं किया है अगर मैं आपको रूपांतरण के साधन देता हूँ तो एक चीज होगी उन साधनों का इस्तमाल करना सीखना बस इतना ही आपको कोई फिलोसोफी मानने की ज़रूरत नहीं है आपको किसी विचारधारा से नहीं जुड़ना है आपको स्वर्ग की और नहीं देखना है क्योंकि आपको नहीं पता कि वो किस दिशा में है लोग उपर देख रहे हैं आखिरकार आप एक गोल ग्रह पर बैठे हैं और ये कमबख चीज हमेशा घूमती रहती है अगर आप उपर देखते हैं तो लाजमी है कि आप गलत दिशा में देख रहे हैं झाल